RD SHARMA SOLUTIONS है ये। हम chapter 16 Tangents and normals देख रहे हैं। Exercise है 16.3। यहाँ पर पूछा गया है कि आपको ये बताना है ये दोनों कर्व जो हैं वो ऑर्थोगोनली इंटरसेक्ट कर रहे हैं। इसका मतलब क्या है कि अगर आपके पास ऐसा एक कर्व है, दूसरा यूं कर्व है, तो ऑर्थोगोनल का मतलब ये है 90 डिग्री पे कर रहे हैं। अब, अब कर्व के बीच में 90 डिग्री कैसे बनाओगे आप? उसका तरीका ये है कि यहाँ पर एक टेंजेंट बना दीजिए आप, यहाँ पर एक टेंजेंट बना दीजिए आप, और इनके बीच में बताइए कि एंगल आपका 90 डिग्री है। यही तरीका है। तो सबसे पहले तो हमको ये इंटरसेक्शन पॉइंट करना पता करना पड़ेगा कि भाई कोई अगर कर्व इंटरसेक्ट करता है तो उसके पॉइंट्स क्या होंगे। हमारे पास ये कर्व है, इनको सॉल्व करेंगे। पहला हमारे पास है x square plus four y square बराबर आठ, दूसरा कर्व है x square minus two y square बराबर फोर। अब एक्स स्क्वायर की जगह आप ये रख दीजिए eight minus four y square, तो eight minus four y square हो गया माइनस टू वाई स्क्वायर बराबर फोर, तो ये हो गया eight minus six y square बराबर फोर, सिक्स वाई स्क्वायर बराबर हो गया फोर, तो वाई हो गया आपका वाई स्क्वायर हो गया टू बाई थ्री। तो वाई को आप कह सकते हैं कि ये plus minus under root two by three है। यहाँ तक ठीक है। ये दो चीजें आ सकती हैं इसमें। अब इसको उठा के इस किसी एक में डाल दीजिए, यानी कि ये एक्स स्क्वायर है प्लस फोर वाई स्क्वायर है, y square two by three है बराबर आठ है। तो ये एक बहुत सिंपल अलजेब्रा है, बस मैं सेक ऑफ कंप्लीशन के लिए बता रहा हूं आपको। एट बाई थ्री, तो ये बनेगा एट कॉमन ले लीजिए one minus one by three, तो थ्री माइनस वन बाई थ्री यानी कि टू बाई थ्री, तो एट टू सिक्सटीन बाई थ्री आ गया जी। तो एक्स आ रहा है आपका, एक्स स्क्वायर है ना ये, एक्स आ रहा है आपका plus minus under root sixteen by three. तो आप इसको कह सकते हो कि भाई ये हमारा plus minus four by under root three है। यहां तक तो आप बन गया आपका। तो चार कॉम्बिनेशन बनेंगे, ध्यान रखिएगा इसके चार कॉम्बिनेशन होंगे। एक प्लस प्लस लिख नहीं रहा हूं मैं इसको, बता रहा हूं बस आप, एक माइनस माइनस, एक प्लस माइनस और एक माइनस प्लस, चारों पे करना होगा। लेकिन हम क्या करेंगे, हमको ऑर्थोगोनलिटी प्रूव करनी है, तो पहले डिफरेंशिएट कर लेते हैं। इसको मैं वन कहता हूं, इसको टू कहता हूं। पहले वाले को मैं डिफरेंशिएट कर रहा हूं, तो क्या बनेगा two x plus four two y d y by d x बराबर जीरो। यहां पर क्या बनेगा टू, इसको डिफरेंशिएट कर रहा हूं, two x minus two four y d y by d x बराबर जीरो। तो ये इसमें टू और टू को भूल जाइए, ये बनेगा आपका d y by d x, बता रहा हूं आपको, ध्यान रखिएगा। तो पहले वाले में d y by d x क्या बनेगा, दूसरे में d y by d x क्या बनेगा, ये आपको निकालना है। तो यहाँ बन रहा है आपका d y by d x minus x इधर जाएगा, फोर वाई नीचे आएगा। इस तरीके से यहाँ पर बनेगा four y d y by d x बराबर टू एक्स, तो ये टू टू ज़ा फोर हो गया, d y by d x आ गया आपका एक्स बाई टू वाई। ये कर लेंगे ना, ये मैं दोनों को अलग अलग कर रहा हूँ इसीलिए। तो अब आपके पास एक्स क्या है, वाई क्या है, मैंने कहा चार कॉम्बिनेशन बनेंगे, मैं आपके लिए एक कॉम्बिनेशन ले रहा हूँ, दोनों प्लस ले लेते हैं। तो d y by d x क्या निकलेगा इससे, माइनस एक्स, एक्स लेंगे हम ये four by root three, positive ले रहा हूँ, माइनस एक्स, और फोर इंटू वाई, वाई क्या है under root two by three, तो ये तो कट गया, फोर से फोर कट गया, minus one by root two आ गया। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, minus one by root two इसका आ रहा है। अब दूसरे वाले का ले लेते हैं, d y by d x क्या आएगा इसका, यह है x by two y, x है फोर बाय रूट थ्री, नीचे टू है, y है under root two by three, तो ये रूट थ्री रूट थ्री कट गया, टू टू ज़ा फोर और टू बाय रूट टू आ रहा है जी ये, है ना, क्योंकि और रूट टू रूट टू से मल्टीप्लाई कर दो ऊपर नीचे आप, तो ये टू नीचे आएगा, ये इससे कट जाएगा, तो बेसिकली रूट टू आ रहा है यहाँ से। तो d y by d x, इसको मैं कह रहा हूँ ये एम वन है, इसको मैं ये कह रहा हूँ ये एम टू है। ऑर्थोगोनैलिटी कैसे प्रूव होगी? अगर m one into m two minus one हो, यानी कि एक लाइन दूसरे के परपेंडिकुलर तभी होगी जब इसका स्लोप और इसका स्लोप मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस वन आएगा। देख लीजिएगा ये 90 डिग्री का स्लोप आता है, एक एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, अब मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको यही मिलेगा। देख कर करके देख लेते हैं, minus one by root two m one है, एम टू मैंने कहा रूट टू है, मल्टीप्लाई करके देख लीजिए माइनस वन आ रहा है, बिल्कुल माइनस वन आ गया। यहाँ पर आप कह सकते हैं कि ये दोनों ऑर्थोगोनल है। ये आपके सामने इसका एक रेफरेंस है, अगर आप खुद करना चाहें तो इस तरीके से कर सकते हैं। ये अगला क्वेश्चन है, इसमें आपको ये दोनों कर्व के इंटरसेक्शन पॉइंट पे बताना है कि भाई, यानी कि ये दोनों इंटरसेक्ट हो रहे हैं ऑर्थोगोनली, इनके इन पे जो टेंजेंट बनने वाली है वो ऐसे 90 डिग्री होनी चाहिए, ऐसे आपको बताना है। तो क्या आपको इन दोनों को सॉल्व करना पड़ेगा? जी नहीं, कतई नहीं, क्योंकि टू वन ऑलरेडी दिया हुआ है। डिफ्रेंशिएट करिए सीधा, डिफ्रेंशिएट करके टू वन रख दीजिए और देखिए एक का स्लोप दूसरे स्लोप से मल्टीप्लाई करने के बाद माइनस वन आता है कि नहीं आता। तो मैं एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई ले रहा हूँ यहाँ पर, और ये ले रहा हूँ four x plus x square बराबर आठ। इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं टू एक्स डी, इसको करने की जरूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पर आएगा four d y by d x, d y by d x आ गया आपका फोर बाई टू एक्स, यानी कि टू बाई, ये हो गया, यहाँ आएगा two x by two x by four, यानी हो गया एक्स बाई टू। अब इसको डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं, ये आपका आ रहा है four y plus x square बराबर आठ, four d y by d x plus two x बराबर जीरो। तो four d y by d x हो गया आपका minus two x, d y by d x आपका बनता है minus two x by four, two two four minus x by two. अब आपको ये एम वन मान लीजिए या आपको एम टू मान लीजिए, लेकिन ये निकालना है एम वन आपको निकालना है टू वन पे, मतलब एक्स टू है वाई आपका वन है, तो x अगर टू रखेंगे तो टू बाई टू वन आ गया। यहाँ पर अब भी आपको टू वन पे निकालना है, तो अगर x की जगह टू रख दीजिए, माइनस टू बाई टू यानी कि माइनस वन, ये एम वन एम टू आ गया। अब आपको ऑर्थोगोनलिटी के लिए क्या चाहिए, दोनों के स्लोप मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस वन आना चाहिए। करके देख लीजिए m one into m two आपको सामने दिख रहा होगा, ये वन है, ये माइनस वन है, दोनों को मल्टीप्लाई करिए तो माइनस वन आ रहा है, ये बिल्कुल ऑर्थोगोनल है, तो हेंस प्रूव्ड। ये मैं आपको रेफरेंस दिखा रहा हूँ, बहुत ही शॉर्ट क्वेश्चन था, फटाफट आप कर भी सकते हैं अपने आप। बिल्कुल सेम चीज यहाँ करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको रेफरेंस दिखा देता हूँ। इसमें कुछ भी स्पेशल नहीं है, इसलिए मैं थोड़ा आगे बढ़ रहा हूँ। यहाँ पर बिल्कुल सेम चीज है, कोई भी इसमें पेंच नहीं है, बस आप इससे मत घबराएं आप। One by two root two बिल्कुल आप आराम से कर लेंगे इसे। दोनों को डिफ्रेंशिएट करिए, एम वन एम टू निकालिए, दोनों को मल्टीप्लाई करिए एम वन एम टू को इन, इन, इस पॉइंट पे, और वो माइनस वन आएगा। ये थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है तो इसको हम करेंगे। Show that the curves 4x बराबर y square and 4xy equals to k cut at right angles if k square equals to five one two. यानी ये दोनों कर्व जो हैं वो इस तरीके से इंटरसेक्ट हो रहे हैं। ये मैंने इसकी टेंजेंट बना दी, इसकी टेंजेंट बना दी, तो ये 90 डिग्री होना चाहिए। और 90 डिग्री कब होना चाहिए, जब के स्क्वायर बराबर 512 है। तो पहला वाला मैं ले रहा हूँ, इसको डिफ्रेंशिएट कर रहा हूँ, तो हमारा काम तो यही है। या फिर आप एक काम करिए, पहले तो आपके पास वो पॉइंट ही नहीं है जहां पर आपको निकालना है, तो पहले आपको इसको डिफ्रेंशिएट करने से पहले इनको सॉल्व करना पड़ेगा। तो 4x बराबर वाई स्क्वायर है और 4xy बराबर आपका k है, तो 4x वाई स्क्वायर है तो इसकी जगह मैं अगर इस 4x की जगह वाई स्क्वायर रख दूं तो क्या आएगा, वाई स्क्वायर, इस 4x की जगह मैंने वाई स्क्वायर रखा है और ये y बराबर k, यानी कि y क्यूब बराबर k, यानी y क्या हो गया, k पावर वन बाई थ्री, ये तो आप समझते हैं ना, क्यूब रूट है। अब y अगर k की पावर वन बाई थ्री है तो x कैसे निकाल सकते हैं, किसी से किसी में भी रख दीजिए आप, इस वाले में रख दीजिए या इसमें रख दीजिए, four into x into y यानी कि k की पावर वन बाई थ्री बराबर k, ये तो चीज आ रही है आपकी। तो आप इसको लिख सकते हो, ये एक फोर एक्स वाई है, फोर एक्स वाई की जगह मैंने ये रख दिया इक्वल्स टू के। तो यहाँ पर अगर आपको x निकालना है तो ये जाएगा आपका k by four, four into k की पावर वन बाई थ्री, ऐसे बनेगा ना ये इस तरीके से। तो अब ये ऊपर जाएगा, ये पावर वन है तो k की पावर वन इंटू के की power one by three minus one by three, क्योंकि ये ऊपर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, one minus one by three होता है टू बाई थ्री, तो ये हो गया k to the power two by three divided by four. तो आपके पास x आ गया, y आ गया। हम्म, अब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे। अब मैं इसको पहले डिफ्रेंशिएट कर रहा हूँ इस वाले को, तो यहाँ डिफ्रेंशिएट करेंगे इस वाले को, यहाँ करेंगे इस, इसको। तो इसको डिफ्रेंशिएट कर रहे हो फोर बराबर two y d y by d x, तो d y by d x आ गया आपका टू डिवाइडेड बाय वाई, ये टू बाय वाई आ गया आपका। लेकिन हमको निकालना क्या है, y हमारे पास x और y तो आप देख रहे हैं, ये ये y है, ये x है। तो सबसे पहले टू बाय वाई यानी कि k की पावर वन बाय थ्री रख दीजिए, तो ये आपका d y by d x आ गया जी। इसको आप एम वन भी कह सकते हो। अब हम इसको डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं ये वाले को, फोर पहले x d y by d x plus y, x का तो वन ही रहेगा, बराबर जीरो, के कांस्टेंट है ध्यान रखिएगा। तो ये बनेगा, इसको तो हटा दीजिए, x यहाँ से डायरेक्ट आपका ये, क्योंकि दोनों साइड अगर फोर से डिवाइड कर देंगे तो ये फोर वैसे भी हट जाएगा। तो x d y by d x बराबर minus y, d y by d x हो गया आपका माइनस वाई बाय एक्स। तो y क्या है साहब आपका, y के की पावर वन बाय थ्री, x क्या है k to the power two by three divided by four. तो ये बनता है आपका फोर ऊपर जाएगा, नेगेटिव में रहेगा, और ये के ये ऊपर जाएगा, one by three minus two by three, तो ये बनेगा माइनस वन बाई थ्री। तो ये फोर की माइनस फोर के की power minus one by three, right. ये आपका एम टू हो गया, हमने इसकी वैल्यू रख दी बाकायदा एक्स और वाई की, तब निकाला। अब M one into M two करते हैं, देखिए क्या मिलता है। एम वन है आपका टू की पावर टू बाई के की पावर वन बाई थ्री, और ये एम टू है माइनस फोर इंटू के की पावर माइनस वन बाई थ्री, ये तो किया हमने। अगर ये ऑर्थोगोनल है तो ये बराबर होना चाहिए माइनस वन के, ये भी तो आपको पता है। M one into M two बराबर माइनस वन होगा तभी तो ऑर्थोगोनलिटी प्रूव होगी। तो ये बराबर करेंगे माइनस वन के। अब देखते हैं क्या मिलता है। देखिए ये माइनस फोर है, ये टू है, तो माइनस एट हो गया ये, है ना, और ये माइनस वन है यहाँ पर, तो इसको भी हटा देता हूँ, इसको भी हटा देता हूँ ताकि एट रहे। अब हमको इससे डील करना है, ये और ये दोनों से डील करना। तो ये आप ऐसे लाइए इसको नीचे, ये के की पावर वन बाई थ्री है ना, इसको नीचे लाइए तो ये बनेगा के की पावर वन बाई थ्री, के की पावर वन बाई थ्री, के की पावर वन बाई थ्री बनेगा के की पावर टू बाई थ्री, और ये ऊपर जाएगा इधर, है ना, के की पावर टू बाई थ्री। अब के की पावर टू बाई थ्री आपका हो गया एट। फाइनली अपने पास आ गया के की power two by three equals to आठ। अब एक काम करिए, दोनों साइड को क्यूब कर दीजिए, इसका मतलब इसकी पावर वन क्यूब, इसकी पावर क्यूब, तो ये क्या है टू बाई थ्री इंटू थ्री, यही तो है ना, इसका मतलब यही हुआ। तो थ्री थ्री कैंसिल हो गया, के स्क्वायर आ गया, और एट क्यूब क्या होता है, eight into eight sixty four, sixty four into four होता है पाँच सौ बारह, के स्क्वायर पाँच सौ बारह आ गया। तो हमने जो भी काम किया हमें ये पता चल गया कि 512 के बराबर आ गया है जी, यहाँ तक कोई दिक्कत तो नहीं है। इस तरीके से एक 512 के बराबर आया है, तो आप कह सकते हैं कि ये तभी ऑर्थोगोनल होंगे, तभी ये 90 डिग्री पे इंटरसेक्ट करेंगे जब के स्क्वायर 512 के बराबर होगा, जो कि हमने प्रूव कर दिया। अब आप ये देखिए जो भी हमने किया है वो इस तरीके से आप इसको सॉल्व करेंगे। इसमें थोड़ा सा आपको एक्सपोनेंट वगैरह का नॉलेज होना चाहिए, अदरवाइज क्वेश्चन में कुछ ऐसी स्पेशल बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आ रहा है वो बिल्कुल सेम है, ऑलमोस्ट सेम है, ध्यान रखिए पिछले वाला थोड़ा सा ट्रिकी था, यहाँ पर तो आपको बहुत कम मेहनत करनी पड़ेगी, जो मैंने आपको समझाया वैसे कर देना है इसको। Prove that the curves x y बराबर four and x square plus y square बराबर eight touch each other. Touch each other का मतलब क्या होता है, मतलब एकदम टच होते हैं। अब टच का मतलब ये है कि हमारे पास कुछ पॉइंट्स होने चाहिए, बस इस, इस क्वेश्चन में कुछ है नहीं स्पेशल, क्योंकि ये थोड़ा सा अलग है इसलिए बता रहा हूँ। करना यही है, एक्स बराबर वाई, एक्स वाई बराबर फोर है, एक्स को आप फोर बाय वाई ले लो यहाँ से ऐसे, और इसमें रख दो आप, तो x square plus x square की जगह फोर बाय वाई रखेंगे ना, ये वाई स्क्वायर है बराबर आठ, तो ये हो गया आपका sixteen by y square plus y square बराबर आठ। अब सबको वाई स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दो आप, सिक्सटीन प्लस वाई की पावर फोर बराबर एट वाई स्क्वायर, ये आ गया। तो ये बनाओ, इसको इधर ले आइए, y की power four minus eight y square plus sixteen बराबर जीरो। तो देखिए अगर मैं आपको बताऊं कि क्या चीज़ है, तो बेसिकली ये वाई स्क्वायर माइनस फोर का होल स्क्वायर है। इसको खोल के देखिए, y square plus four four sixteen minus two into four into y square, जो कि आपका ये एट वाई स्क्वायर बनता है। तो यही चीज़ हो गई। तो सीधा आप लिख सकते हैं उसको y y square minus four का होल स्क्वायर। इसका मतलब क्या है, वाई स्क्वायर माइनस फोर बराबर जीरो, तो ये क्या बनेगा आपका वाई स्क्वायर बराबर फोर, यानी कि वाई बराबर प्लस माइनस टू आ गया ना, प्लस माइनस टू। अब प्लस माइनस टू आप इसमें रख दीजिए, एक्स में फोर बाय वाई की जगह मैं रख रहा हूँ माइनस प्लस टू एक बार, और एक्स में रख रहा हूँ यहीं पे फोर बाय माइनस टू एक बार, तो क्या आ गया आपका, ये टू हो गया, ये माइनस माइनस टू हो गया। इसका मतलब एक्स टू रखा तो वाई टू आ गया, और वाई ये आपने माइनस टू रखा तो ये माइनस टू आ गया। इसका मतलब ये दोनों कर्व जो है कहीं ना कहीं आपके टच करते हैं, या ये पॉइंट आपको मिला, और एक नहीं दो जगह टच करते हैं। इसको ऐसे मानिए आप, ऐसे बना देता हूँ इस कर्व। देखिए आपको पता है कि ये कर्व ऐसा नहीं होगा, मैं आपको बस समझाने के लिए बता रहा हूँ। ये टू टू और टू है, ये माइनस टू और माइनस टू है, ऐसे ये बनेगा। मैं आपको इसका सोल्यूशन भी रेफरेंस प्रोवाइड कर देता हूँ ताकि आप इसको खुद कर लें। अब ये कुछ क्वेश्चंस और हैं, वो हम अगली बार अटेम्प्ट करेंगे। तब तक के लिए शुक्रिया, मेहरबानी आप सभी की।